हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Info Govt Jobs पर। तो दोस्तों, यहाँ पर हर साल आपको पता है दिवाली आती है, उससे पहले बोनस की खबरें हैं वो आना शुरू हो जाती हैं। केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी हैं, उनको यहाँ पर बोनस है वो दिवाली के बोनस के तौर पे दुर्गा पूजा के टाइम पे दिया जाता है। जब दुर्गा पूजा आती है उससे पहले है वो बोनस गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंस किया जाता है। और सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर हम बात करें तो सितंबर माह में बोनस है वो अनाउंस किया जाता है सितंबर में, या फिर जो अगर इस बार दिवाली लेट है तो हो सकता है अक्टूबर फर्स्ट तक अनाउंस हो। बट उससे पहले काफ़ी लोगों के मन में सवाल जवाब होते हैं, जैसे कि न्यू Joining है उनको कितना क्या मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, रेलवे के अंदर क्या मिलता है, डिफेंस के अंदर क्या मिलता है और स्टेट गवर्नमेंट के अंदर है क्या मिलेगा। ये काफ़ी प्रकार के डाउट हैं वो कर्मचारियों के मन में होते हैं। हालांकि जो पुराने कर्मचारी हैं उनको थोड़ा इस बारे में नॉलेज होता है, बट जो न्यू होते हैं उनको थोड़ा सा इस, इन चीज़ों का पता नहीं होता है। तो इस वीडियो में हम इसी को लेकर चर्चा करेंगे। तो शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि जैसे ही सरकार की तरफ से अनाउंस होगा या फिर विभाग की तरफ से भी आपको बता दूं, क्योंकि सरकार है वो तो दुर्गा पूजा से कुछ दिन पहले यहाँ पर अनाउंस करती है। अगर विभाग एट ए टाइम इतनी चीज़ें देखे तो आपकी जो है वो भुगतान करना पॉसिबल नहीं हो पाता। पिछली बार की बोनस की आपको दो दिन तीन दिन पहले ही यहाँ पर सरकार ने अप्रूवल दिया था और तुरंत यहाँ पर टाइम पे बोनस सबको भुगतान कर दिया गया था। तो विभाग है वो पहले ही एक डेढ़ महीने दो महीने पहले ही यहाँ पर इंटरनली नोटिस निकाल के जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, एलिजिबल एम्प्लॉयज़ हैं बोनस के लिए, उन सबको काउंटिंग करता है, क्या उनकी लिस्ट वगैरह है वो बनती है और उनको बोनस को किस हिसाब से भुगतान करना है, क्योंकि बोनस है वो सैलरी के साथ नहीं आता है, आपको बता दूँ वो अलग से यहाँ पर आता है आपके जो सैलरी अकाउंट है उसके अंदर। तो इस हिसाब से उन चीज़ों को देख के पहले ही ये चीज़ें हो जाती हैं क्लियर कि इन इनको बोनस मिलना है। बाकी जब ही सरकार के द्वारा अप्रूवल मिलता है तो बोनस है वो सबको यहाँ पर भेज दिया जाता है। तो इस हिसाब से प्रोसीजर होता है। तो जैसे विभाग की तरफ से भी अगर नोटिस आते हैं तो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। बात करें अगर यहाँ पर राज्य कर्मचारियों की, तो दोस्तों राज्य कर्मचारियों का बोनस है वो राज्य सरकार के ऊपर डिपेंड करता है वो कितना देती हैं। जैसे यहाँ पर कोई पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार ज़्यादा भी देती होंगी कहीं पर, तो ये इस हिसाब से होता है। बात करें अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की, तो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर भी अलग-अलग यहाँ पर विभाग हैं, उसके हिसाब से रहता है। जैसे कि डिफेंस की अगर बात करें तो ये यहाँ पर जब बोनस देते हैं तो सीलिंग लगाते हैं सात हज़ार पर मंथ का जो बेसिक है वो ये मानते हैं। तो जो डिफेंस के जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको एक महीने का बोनस मिलता है तो सात हज़ार रुपये उनको यहाँ पर दिए जाते हैं। और वही यहाँ पर बात करें रेलवे कर्मचारियों की, तो रेलवे कर्मचारियों को 78 डेज़ का बोनस है वो मिलता आ रहा है काफ़ी टाइम से। तो 78 डेज़ का बोनस देते तो सात हज़ार पर मंथ लगा के आप देख सकते हो सात हज़ार डिवाइडेड बाई थर्टी गुना सेवेंटी एट, तो ये आप करोगे तो आपका जो बोनस है वो निकल कर आएगा सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये, जो कि रेलवे कर्मचारियों को भुगतान किया जाता है। तो ये इस हिसाब से है। और बाकी अगर बात करें आपका कुछ ये कॉरपोरेशन है जो लिमिटेड कंपनीज हैं, जैसे कि दिल्ली मेट्रो है, इसके अंदर भी अच्छा खासा बोनस दिया जाता है। जब कोविड के टाइम से साथ ही थोड़ा कम हुआ हो, बाकी पहले अच्छा खासा बोनस दिया जाता था। सबसे ज़्यादा बोनस है वो I think यहाँ पर जो है वो जो कोल इंडिया है उसके अंदर भी अच्छा खासा बोनस है वो दिया जाता है।
तो यानी कि अलग-अलग विभागों में यहाँ पर ये अलग-अलग बोनस होता है। पर बेसिकली यहाँ पर हम न्यू Joining के बाद बारे में बात करेंगे और रेलवे के बारे में भी काफ़ी कुछ इस वीडियो में आपको हम बताएंगे। तो अब दोस्तों समझना आपको ये है कि बोनस है वो कब से कब मिलता है। ये चीज़ यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि हम 2023 की बात कर रहे हैं तो बोनस है वो आपका मिलेगा आपको एक चार दो हज़ार बाईस से यहाँ पर इकतीस तीन दो हज़ार तेईस, ये यहाँ पर एक जो फाइनेंशियल ईयर है इसके बीच में आपको बोनस है वो, वो मिलेगा। ये 12 महीने का जो है इसका बोनस मिलता है। अब जो न्यू Joining है उनके मन में डाउट होता है कि हमें मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपने 31 मार्च 2023 से पहले ज्वाइन कर लिया है, एक तो 31 मार्च 2003 से पहले ज्वाइन किया है और किस पोस्ट पे किया है ये भी डिपेंड करता है। आपको बता दूं आपने लेवल वन में काफ़ी हुए हैं, एनटीपीसी वगैरह में भी हुए हैं Joining, अलग-अलग डिपार्टमेंट में Joining आपका जो पोस्ट है वो पे Joining हुई है, तो आपकी जो ट्रेनिंग है वो हटा दीजिए। ट्रेनिंग जैसे, अ, स्टेशन मास्टर की ट्रेनिंग होती है 4 महीने की, या फिर जिनकी भी जो ट्रेनिंग है वो हटा दीजिए। ट्रेनिंग हटाने के बाद में जो एक्चुअल आपका जो डेट ऑफ स्टेशन पे जिस टाइम आपकी पोस्टिंग हुई है उस डेट, वो डेट अगर आपकी 31 मार्च 2023 से पहले की है तो आपको बोनस है वो मिलेगा। अगर ये डेट आपकी 31 मार्च 2023 के बाद की है, जैसे कि किसी ने जून में ज्वाइन किया है, किसी ने जुलाई में ज्वाइन किया है, या अगस्त में, या फिर अप्रैल में, या फिर 1 अप्रैल को भी अगर किसी ने ज्वाइन किया है तो उसको बोनस है वो नहीं मिलेगा। बट आपको समझना अभी भी आगे ज़रूरी है कि ये तो हमने बता दिया, ट्रेनिंग आपको हटा देनी है, जिसकी भी ट्रेनिंग होती है ऑफिशियल जो ट्रेनिंग होती है, बाकी की जैसे कि आपका असिस्टेंट वर्कशॉप है उनकी I think ही कोई ट्रेनिंग होती है, वो उनको ऐसे ही वर्क सिखाया जाता है, डॉक्यूमेंट्स में, अ, उनकी ट्रेनिंग नहीं होती है। तो इस हिसाब की जो पोस्ट आपको पता होगा कि आपकी ट्रेनिंग हुई है या नहीं हुई है, तो वो ट्रेनिंग आपको निकाल देनी है। ट्रेनिंग के बिना आपको इसके अंदर जो है आपके जॉब होनी चाहिए इस 12 महीने के अंदर। अब कुछ लोग चाहते, सोचते हैं कि जैसे हमने जुलाई में 1 जुलाई को ज्वाइन हमने कर लिया है तो हमें बोनस है वो अगली इस बार तो नहीं मिलेगा, अगली बार इसके साथ मिल जाएगा। तो इस बार का तो आपको बन, देख सकते हो आपका बनता ही नहीं है। अगली बार का क्या मिलेगा, अगली बार का 31 मार्च 2024 तक मिलेगा, 2024 तक 31 मार्च, 1 अप्रैल 2023 से 31 मार्च 2024 तक मिलेगा। अगर आपने जैसे ज्वाइन किया है 1 जुलाई को, तो आपने कितने महीने ड्यूटी नहीं की है 1 अप्रैल से, अप्रैल मई जून, 3 महीने आपने ड्यूटी नहीं की है, यानी कि 12 महीने में से 3 महीने आपने ट्रेनिंग हटा के मैं बात कर रहा हूँ, तो 3 महीने ड्यूटी नहीं किया तो 9 महीने का बोनस आपको मिलेगा। पूरा 12 महीने का नहीं मिलेगा। ये आप सोच रहे हो कि अगली बार हमें पूरा मिल जाएगा, शुरू में जब railway employees ज्वाइन करते हैं, कम से कम उनको दो साल, डेढ़ दो साल के बाद में, दो साल के बाद में पूरा बोनस मिलना स्टार्ट होता है। शुरू वाले साल तो यहाँ पर कुछ, क्योंकि आप समझ सकते हो इकतीस मार्च तक का बोनस मिल रहा है और बोनस मिल रहा है जाके अक्टूबर में, तो छः महीने सात महीने का प्रोसीजर है। सात महीने में अगर आप ज्वाइन करते हो तो भी आपको नहीं मिलता, क्योंकि आप एलिजिबल ही नहीं हो। वो फाइनेंशियल ईयर है वो पुरानी है, उसमें आपने ज्वाइन ही नहीं किया है। तो ये चीज़ समझने वाली है कि आपको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा। तो जो भी यहाँ पर इकतीस मार्च से पहले ज्वाइन किए हैं उनको तो कुछ मिलने वाला है नहीं, और जो अगले साल भी है उनको कम मिलेगा। अब कम किस हिसाब से काउंट करते हैं ये लोग, आपको बता दूं सात हज़ार आपको सीलिंग मैंने बताई है, सात हज़ार यहाँ पर मंथ की ये सीलिंग लगाते हैं और 78 डेज़ का आपका मिलता आ रहा है। तो इसमें थर्टीज़ का डिवाइड करके गुणा 78 डेज़ का आप निकालोगे तो वो आपका बचता है सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये के समथिंग आता है, जो कि सबको सेम भुगतान होता है। ये नहीं है कि आपका जो स्टेशन मास्टर है उसको ज़्यादा मिलेगा, हेल्पर है उसको कम मिलेगा। नॉन गजेटेड जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उन सबको सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन रुपये अगर उन्होंने पूरे बारह महीने ड्यूटी की है, विदाउट पेमेंट अगर आप रहे हो, अब्सेंट अगर आप रहे हो, आपने छुट्टी दी है तो वो काउंट होगा। अगर आप अब्सेंट रहे हो, आपने छुट्टी नहीं दी है तो वो चीज़ भी इसके अंदर काउंट नहीं होगी। जैसे कि आपने दस दिन की है वो ड्यूटी की है, सॉरी आप यहाँ पर विदाउट छुट्टी रहे हो, विदाउट पेमेंट रहे हो, छुट्टी भी नहीं दी आपने, तो दस दिन का पेमेंट आपका काटा जाएगा। अब दिनों के हिसाब से कैसे काउंट होता है, सत्रह हज़ार नौ सौ इक्यावन है वो आपका पूरे बारह महीने का है, तो इसमें तीन सौ पैंसठ दिन आपको भाग देने हैं। अब जितने दिन आपने ड्यूटी की है, जितने जैसे कि मैंने अब आपको बताया एक जुलाई से आपने आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हुई, आप ज्वाइनिंग किए हो, तो आपको बारह महीने में से नौ महीने का मिलेगा। तो नौ महीने में आप, नौ महीने में कितने दिन होते हैं आपके, दो सौ सत्तर दिन, तो इसमें दो सौ सत्तर से आपको गुणा करना है, तब आपका जो है वो एग्जैक्ट है वो बोनस कितना मिलेगा वो आएगा। जैसे कि आपने दस दिन विदाउट पेमेंट रहे हो तो दस दिन कम कर दो, इसमें तीन सौ पचपन दिन का आपको मिलेगा। समथिंग समथिंग आए, जहाँ तक मुझे लग रहा है आपके जो है लगभग पचास रुपये पर डे के हिसाब से आपके बोनस के पड़ते हैं। तो इस हिसाब से आपको भुगतान किया जाएगा। जिसके भी मन में डाउट होता है, जैसे कि न्यू एम्प्लॉयज़ हैं कि हमें मिलेगा नहीं मिलेगा, I think वो क्लियर हो चुका होगा। इकतीस मार्च से पहले आपकी जो है सर्विस वो काउंट होगी, जितने भी दिन आपने ड्यूटी की है, चाहे वो अगले साल हो चाहे उससे अगले साल हो, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर का है वो बोनस दिया जाता है, ना कि आपके जो दिवाली के हिसाब से दिन काउंट करके दिए जाते हैं, ऐसा नहीं होता है। एक जो वित्तीय वर्ष है उसके हिसाब से यहाँ पर ये बोनस मिलता है। तो इस बार तो I think ही किसी को मिलेगा रेलवे के अंदर जो भी यहाँ पर ग्रुप डी के अंदर ज्वाइन हुए हैं। हो सकता है जो पहले स्टेशन मास्टर जो एनटीपीसी के अंदर पैनल आया था उसमें किसी को मिल जाए, बट उसमें भी ट्रेनिंग है, तो ग्रुप डी के अंदर तो शायद ही किसी को मिलेगा। तो वही है, आप अभी आए हो तो आपको जो अगर आप रेलवे देखता है कि कितना अपने काम है वो इसके अंदर जो प्रॉफिट होता है उसके अंदर इन्होंने इन्वेस्ट किया है या न, फिर नहीं किया है। यहाँ पर ऐसे नहीं आपने एक दिन ड्यूटी कर ली तो पूरा बोनस आपको भुगतान कर दिया जाता है। तो इस हिसाब से प्रोसीजर अपनाया जाएगा। पर इसके साथ भी काफ़ी बार ये होता है, यहाँ पर गलत चीज़ें हो जाती हैं। आप जैसे क्योंकि म्यूचुअल का टाइम चल रहा है, काफ़ी लोग म्यूचुअल निकल रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, तो उससे रिकॉर्ड भी आपका जो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो जाता है। जैसे कि आपने तीन महीने यहाँ पे ड्यूटी कर ली, छः महीने आपने सॉरी छः महीने आपने किसी दूसरे जोन में डिवीज़न जोन में ड्यूटी की है और छः महीने आपने किसी जोन या फिर डिवीज़न में ड्यूटी कर ली, तो आपका जो छः महीने का बोनस है वो अलग अलग तरीके वहाँ से भुगतान होगा और छः का यहाँ से होगा। तो वो चीज़ आप क्लियरली ध्यान दें कि आपको पूरा बनता है, आपका बोनस पूरा मिलना चाहिए। अगर आपको, क्योंकि जहाँ पे आप ड्यूटी करते हो वहाँ पे छः महीने का दिया जाएगा, बट वहाँ से अगर छः महीने जो पुराना आपने ड्यूटी किया वहाँ से छः महीने का नहीं मिल रहा है, तो वहाँ पे आपके कांटेक्ट करके उससे वहाँ पे जो अकाउंट्स डिपार्टमेंट है उनसे वेट करवा के लेटर यहाँ पे मंगवा के भी आप भुगतान है वो कर सकते हो। इनकी काफ़ी कुछ चीज़ें हैं वो सीखना ज़रूरी है आपका बोनस के बारे में या फिर कोई भी अपडेट्स के बारे में। बाकी जल्द ही यहाँ पर आपका बोनस है वो अनाउंस होगा, तो हम आपको अपडेट लेकर आएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, आप नीचे कमेंट कर सकते हो, कोई भी डाउट हो, जानकारी कैसी लगी ये भी आप कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।